वहीं नए साल की शुरुआत के साथ देश के कई राज्यों में शीतलहर चल रही है। अब uttar pradesh भी इसकी चपेट में आ गया है। प्रदेश के कई जिलों में शीतलहर चलने के साथ ही कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में शीतलहर की शुरुआत हो गई है और आने वाले दिनों में भी जारी रहेगी। इस बीच प्रदेश के ज्यादातर शहरों के तापमान में कमी आ गई है। कुछ शहरों में सुबह घना कोहरा देखने को मिल रहा है तो कुछ शहरों में आसमान में बादल छाए हुए हैं। नए साल पर भी शीतलहर की आशंका लगातार बनी हुई है, यानी कि पहले दिन। बता दें कि मौसम विभाग ने पहले ही अनुमान जताया था कि नए साल पर भी ठंड का कहर जारी रहेगा और आज सुबह से ही कड़ाके की ठंड uttar pradesh में देखने के लिए मिल रही है। इस दौरान कोहरा, आसमान में बादल के साथ साथ तापमान में कमी और शीतलहर चलेगी। ठंडी हवाएं की वजह से जो शीतलहर का प्रकोप है वो भी बढ़ जाएगा। जानकारी के मुताबिक प्रदेश के ज्यादातर शहरों में वायु गुणवत्ता सूचकांक मध्यम से संतोषजनक श्रेणी में रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो यूपी के कुछ बड़े शहरों में मौसम का मिजाज कैसा है ये भी जान लीजिए। लखनऊ की अगर हम बात करें तो लखनऊ में अधिकतम तापमान 23 और न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। इस दौरान यहां पर कोहरा भी छाया रहेगा। वाराणसी की अगर हम बात करें तो वाराणसी में अधिकतम तापमान 20 और न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। यहाँ शीतलहर चल रही है जिसके साथ कोहरा छाए रहने का भी अनुमान है। प्रयागराज की अगर हम बात करें तो प्रयागराज में घना कोहरा छाए रहने का अनुमान है। अधिकतम तापमान 21 और न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। वायु गुणवत्ता सूचकांक संतोषजनक श्रेणी में पिचासी रिकॉर्ड किया गया है। ये बेहतर बात है कि पॉल्यूशन का लेवल कहीं ना कहीं कम हुआ है। अगर हम कानपुर की बात करें तो कानपुर में भी अधिकतम तापमान 20 और न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। यहाँ भी कोहरे की संभावना जताई गई है।